गाइस, पिछले वीडियो में हमने introduction पार्ट में देखा कि हम इस कोर्स में क्या-क्या कवर करने वाले हैं। उसके बाद हमने अपना environment सेटअप किया जहाँ पे हम अपनी H T M L, C S S and JavaScript लिख पाएंगे। उसके बाद मैंने आपको कुछ एक्सटेंशंस को इंस्टॉल करने के लिए कहा था, एज वेल एज मैंने आपको ये पेज बनाकर दिखाया। ये आपका फर्स्ट पेज था। आज हम देखने वाले हैं कि एक्चुअल में टेक्स्ट क्या कैसे यूज़ होता है आपकी जावा, आपकी HTML में। ओके, सो बेसिकली, अ, यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम देखेंगे हेडिंग्स के बारे में। देखिए हेडिंग्स क्या हैं, हेडिंग्स सिक्स, सिक्स टाइप्स की होती हैं, primary heading, secondary heading, tertiary heading and total, uh, six total six headings होती हैं। ठीक है, तो let's say कि अगर मैं यहाँ पे कहता हूँ कि H one and H one let's say primary heading, ठीक है, let's say primary heading, okay. उसके बाद मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि H two, okay, let's say H two, H two must be secondary heading, so H two and secondary heading, ठीक है। उसके बाद आप लिख लीजिए टर्शरी हेडिंग और, अ, जो भी आपको लिखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, H three, H four, H five, H six सारे चीज़ों को इकट्ठे लिख लेता हूँ, ओके। उसके बाद आप क्या करो, देखो आप ऑल्ट की दबाओ अ-, अगर आप अपने विजुअल स्टूडियो कोड में, उसके बाद आपको मल्टी कर्सर आपको देखने को मिलेगा। हर एक पॉइंट पे आप क्लिक करिए ऑल्ट की दबाकर और इस तरह से आप इजीली पॉइंट कर सकते हैं, ओके। और अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे ऑटो जनरेट करूँगा एक टेक्स्ट का, लोरेम 24, 25, 26 जितने भी टेक्स्ट चाहिए आपको जनरेट कर। मैं टोटल 8 ले रहा हूँ, तो मैंने कहा लोरेम 8, ठीक है। अब ये मेरे को ऑटोमेटेड जनरेटेड टेक्स्ट दे दिया, ठीक है। ये आपकी लाइफ को काफ़ी हैंडी कर, आई मीन कोडिंग को, को काफ़ी ज़्यादा सही तरीके से बना दे। ये हमारी प्राइमरी हेडिंग्स, ये सेकेंडरी, ये टर्शरी, ये सारी हमारी हेडिंग्स है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। बट यहाँ पे ऐसे ये क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने ऑलरेडी सी एस एस अटैच कर रखी है, जो कि मैं अभी कमेंट आउट कर देता हूँ। उसके बाद आप अगर देखिए तो यहाँ पे हमारी प्राइमरी हेडिंग ऐसे आ गई, ओके। उसके बाद मैं क्या करना चाहता हूँ, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, मैं, मैं इसको पूरे तरीके से डिलीट कर देता हूँ। लेट्स से ये प्राइमरी हेडिंग भी डिलीट कर देते हैं और उसके बाद ऑल्ट दबा के मल्टी कर्सर का यूज़ करके यहाँ पे लोरेम 8 इसको भी कर देता हूँ। तो आपको यहाँ पे हायरार्की पता चल जाएगी कि, कि ये कितने टाइप किस तरह से दिखेगा, ओके। अब यहाँ पे आप देख लीजिए कि वो, फ-, पहली हेडिंग अलग है, सेकेंडरी हेडिंग अलग है, ठीक है। और अगर इसको डिमॉन्स्ट्रेट और किया जाए कि हम इसे प-, कैसे हमें पता चलेगा, तो हम इंस्पेक्ट पे जाते हैं, ठीक है। राइट क्लिक करिए, इंस्पेक्ट पे जाइए, आपको डेवलपर टूल्स में खुल जाएगा, ओके। अब आप यहाँ इस डेवलपर टूल्स में काफ़ी कुछ चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि हम कंसोल में जावास्क्रिप्ट लिख सकते हैं, बट हमारे को अभी एलिमेंट्स की ज़रूरत है। Go to the elements and scroll this body tag, okay, sorry open this body, okay. And आप इस बॉडी के अंदर देखेंगे कि यहाँ पे जब भी हम होवर कर रहे हैं H one, H two, H three, H four, ये कलर चेंज है, विच मीन्स कि यह हमारी हेडिंग्स वगैरह ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद आप इस तरह से अपनी हेडिंग्स वगैरह के बारे में जान सकते हैं, ओके। नाउ Let's jump into our code and do something else. अब हम क्या करने वाले हैं, let's try some paragraph. So मैं यहाँ पे कहूँगा लोरेम 20। अब मैं यहाँ पे आपकी, आपको प्रीटियर की एक पावर दिखाऊंगा, जो प्रीटियर मैंने एक्सटेंशन इंस्टॉल करवाया। सपोज दैट कि आपका टेक्स्ट बहुत बड़ा है, आप सेव करोगे ये कोलैप्स हो जाएगा, ये ईजिली फॉर्मेट हो जाएगा। ये है पावर प्रीटियर की, विच मीन्स कि आपको बहुत सारी चीज़ें इकट्ठे करने की ज़रूरत नहीं है कि आप बार बार आप जा रहे हो और उसके बाद आप इंडेंटेशन सही कर रहे हो या फिर स्पेसेस सही कर रहे हो। मैं आपको दिखा देता हूँ कि एक्चुअल में जो जो हमारे पास एक्सटेंशन है या फिर जो मैंने इंस्टॉल कर रखा है प्रीटियर, आप कैसे इंस्टॉल, देखो यहाँ पे प्रीटियर सर्च करोगे, प्रीटियर नाम का ही इसका ऑथर है। ओके, आप इसको सर्च करिए, इसको इंस्टॉल कर दीजिए, आप ये आपकी लाइफ को बहुत ही हैंडी बना देगा। अगर आप कोई भी और एडिटर यूज़ करें तो आप, आप कर सकते हैं, बट मैं कहूँगा कि आप यही यूज़ करिए। देखिए जब भी मैं, मैं यहाँ पे स्पेस दूंगा और सेव करूँगा, ये मेरे को ऑटोमेटिकली ये मेरा कोड फॉर्मेट करके ये मुझे अरेंज कर देगा ये सारी चीज़ें। सो ये इसका यही फ़ायदा है कि कोई भी चीज़ ईजिली अरेंज कर दे। अब देखो यहाँ पे मैंने paragraph लिखा, मेरा paragraph में फ़ॉन्ट साइज़ और ये सारी चीज़ें ऐड हो गई क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे CSS डिफाइन कर रखे थे। लेट्स डिलीट इट और अब, अब यहाँ पे देखिए कि ये सारी चीज़ें नॉर्मली हमें दिख रही हैं। ओके, अब यहाँ पे हम इंस्पेक्ट पे क्लिक करते हैं और अब यहाँ पे अगर मैं कंसोल पे चलूँ, ठीक है, सॉरी नॉट कंसोल, एलिमेंट पे चलूँ, एलिमेंट पे चलूँ, यहाँ पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे ये देखिए मेरा paragraph है। ओके, इसके बाद यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स वगैरह डिफाइन है जो एक्चुअल में HTML by default है, जैसे कि paragraph की साइज़ हो गई, paragraph का बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। उसके बाद अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए ये हमारी टोटल सिक्स हेडिंग्स है, one two three four five six. अब मैं क्या करना चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि ये जितनी भी हेडिंग्स हैं, अब मैं इसको टारगेट करने की कोशिश करूँ। सपोज दैट कि मैं अगर कहता हूँ कि ये मेरी हेडिंग की साइज़ फिक्स है, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, मान लो कि आप साइज़ चेंज करना चाहते हो, आपको उतनी साइज़ नहीं चाहिए। अब ये टू रैम बाई डिफ़ॉल्ट होती है। मैं अगर अभी यहाँ पे टू रैम देता हूँ, देखो मैं इस वजह से टू रैम दे रहा हूँ कि आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। अब सोचो कि यार टू रैम दिया है, ये चेंज नहीं हो रहा, आप बहुत कंफ्यूज रहोगे। देखो टू रैम क्या होता है, वन रैम क्या होगा, वन रैम एक्चुअल में किसके इक्वल होता है, वन रैम हो, होता है टेन पिक्सल के इक्वल। तो टू रैम क्या होगा, टू रैम ट्वेंटी पिक्सल के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एच वन डिफाइन करके अगर मैं कुछ और करता हूँ, फिर भी अगर मैं टू रैम देता हूँ, ठीक है, देखो मैं यहाँ पे two rem still I am giving two rem, ठीक है, तब भी, भी ये चेंज हुआ। अब मैं वन रैम देता हूँ तो देखो यहाँ पे चेंज हो गया, विच मीन्स कि यहाँ ट्वेंटी पिक्सल्स की जगह मैंने टेन पिक्सल्स दे दिया है फर्स्ट हेडिंग को। तो आप इस तरह से ईजिली चेंज कर सकते हो। और आप यहाँ पे ये कंसिड्रेशन हमेशा रखना कि लाइक मतलब कि जब भी, भी आप हेडिंग्स वगैरह को चेंज करोगे तो आप ये ध्यान रखना कि सबसे पहली जो हेडिंग होती है वो सबसे प्राइमरी जो हेडिंग होती है उसका सब-, सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस रहता है गूगल सर्च इंजन में। उसके बाद सेकेंडरी हेडिंग का उसके उससे ज़्यादा प्रेफरेंस रहता है। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि गूगल सर्च इंजन।
एक्चुअल में अलग अलग प्रेफरेंस देता है। स्ट्रॉन्ग टैग का यूज़ करता हूँ तो ये स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद अगर मैं कुछ और करता हूँ, सपोज that I italic का यूज़ करूँ, ठीक है, इटैलिक क्या करेगा, थोड़ा सा एक्चुअली में आपके एलिमेंट को थोड़ा सा टेढ़ा कर देगा। मान लीजिए कि इसको कॉपी करता हूँ, उसके बाद इसके अंदर पेस्ट कर देता हूँ, तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा कि ये टेढ़ा कर देगा इसको, हल्का सा स्लाइटली you know लीन हो, लाइक I feel जो भी है लीनिंग पीस ऑफ टावर की तरह हल्का सा टेढ़ा हो जाता है। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, ई एम का यूज़ करेंगे। ई एम का यूज़ करने के बाद अब हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं इसको। अब यहाँ पे देखिए कि आई की जगह मोस्ट ऑफ द टाइम हम ई एम यूज़ करते हैं, ठीक है। ई एम, ई एम सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, तो मैं आपको ई एम के बारे में बता दिया। या that's all about this particular tutorial. और हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कुछ और और सारी चीज़ें hyperlinks के बारे में जाएंगे। Thanks for watching, bye bye, take care.